मित्रों काफी देर से बैठे हैं और पुरु के वक्ताओं ने अपने विचारों का ठेक से प्रस्तुति करें गिया खास तोर पर गित का लकार साथी हमारी वहने भी है अपने अपने तरीके से मैं रुख जाकर पांच मिनट जिस धर्ती पर भेटे हैं इस धर्ती का बहुत लंबा चवड़ा इतिहास है तवारे के पन्ने इस बात के शुबूत और गवाह हैं कि इस मुल्क को सोने कचिडिया कहा गया और कहा गया कि इस देश में दूद और दही की नदिया बहते हैं एक जमाना हुआ करता था जब यह देश दुनिया का विश्व गुरु कहना है जो दुनिया को अपना संदेश दे रहा था आज परिस्तिया कौन सी आ गई हैं जिसके कारण हमारा वेटा बेरोज्यारी के नाम पर पढ़ाई के नाम पर कटोरा लेकर के मार्केट में खड़ा है दो तीन विश्व पर हम सब चिंतन करेंगे मैं समय नहीं लूँगा चर्चा कर रहा था यह धर्ती बहुत ही आईतिहासी करती है संचालक महोदय राम नरायन राजवर बड़े अच्छे साथी है बार बार मुक्तक के माध्यम से अपनी बात को कह रहे थे और मैं भी वहीं से सुरुवाद करूगा जहां से इन्होंने खतम किया कि यहां की भूम भी कुंदन से कम नहीं यहां की भूम भी कुंदन से कम नहीं राष्ट की रागनी बंदन से कम नहीं आओ चुटकी से उठा माते लगा ले हम क्योंकि फत्तिपुर की माती चंदन से कम नहीं करुणा के सागर्थ तथागत भगवान गौतम बद्ध के चरणों का नमन करते हुए राजवर समाज की आन मान सान स्रावस्ति समराट महाराजा शुवल्देव जिनके चरणों का नमन करता हूँ और ऐसे महापूर्श के नाम का अस्मरण करूगा जिन्होंने दुनिया की कोने कोने में घुम घुम करके मानावता का संदेश दिये थे बाबा साहब डाक्टर भिम रावाम बेटकर समवेद संतों गुरू और महापूर्शों के प्रते देश्त विराजमान जो इसकार कारिक्रम की अध्यक्स्ता कर रहा है सम्मानित अध्यक जी अपने विचारों का ठीक से प्रस्तुति करण किये जिनके अंदर समाज की पीड़ा है समाज की दर्थ है नवजवान जिवा साथी जो भारती जनता पार्टे के बहुत सीनियर साथ भाई डॉक्टर राड़ा विजय राजवर जी आप बगल में पर्चे के मोहताज नहीं है बहुत ही बहुत समाज पार्टे के सिनियर साथी जो विभिन पदों पर पता सिन रहे पिछले बार सिजिला पंचायत का चुनाव लड़ों ते कुछ एक वोटों से पंचायत में नहीं जा पाए मुझे लगता है किस बार जनता आपकी भरपाई कर देगी भाई मन्नु अधन्य मन्नु और मन्नु गौतम जी भाई राम भुवन सिंग जी जिनके करांतिकारी वोज को आप सुन रहे थे कहते हैं जिस और जवानी चलती है उस और जवाना चलत है जवानों में जोस होता है और आपको देखने को मिला भाई राम भुवन सिंग बेसक यह 40-35 के उमर में हो सकते हैं लेकिन जजवा मुझे लग रहा था कि 18 वरस का बेटा अगर आस 18 वरस के बेटे को इनके सामने खड़ा कर दिया जाए तो जजवा में भाई राम भुवन सिंग उन से पीछे नहीं रहेंगे बहुत बहुत धन्यवाद भाई राम भुवन सिंग जी भाई आधनी प्रदान जी जो हमारे अच्छे मित्र हैं डाक्टर रोमेश जी मुझे लग रहा है चले गए हभीपुर भाई राहुल सिंग जी अच्छे पत्रकार साती हैं उनके स च्छे भी आधनी प्रुफ्रमुग जी तेजा राजवर जी ललन यादव जी बहुत ही अच्छे साती कते हैं बापे पूज परापत घोड़ा ना जादे तो थोड़ा थोड़ा नाम का आसर तो रहता हिए आटेने मुलायम सी यादो आयसा छोटा भाई एक बार नाम की नाम पर एक बार ताली बजाई ये भाई मुलायम यादो जी तो बड़ा अच्छा करांतिकारी साथी भाई दीन दयाल राजभर जी जिनके इंदर समाज की आहोती पिंडा है सच हमारे साथी कह रहते के भी एक मा पूरू इनन डाई सो कंबल का वितरन किया जहां भी जरूरत होती है एक बार खड़ा हो जाई ये भाई डाक्टर साथ दीन दयाल राजभर जी बहुत बहुत धन्यवाद इनके साथ हमारे अच्छे साथी भाई डाक्टर नागेंदर चेवान जी दीपक यादो जी भाई सं पूजनते तत्र देवतार मनते मैं तो काता हूँ जत्र ब्रामण पूजनते तत्र देवतार मनते एक बार ब्रामण देवता का विताली बजा ये भाई देखरी ओम प्रकास राजभर जी जो कॉंग्रेस पार्टी के बला के अध्यक्षे भाई उनके स्रहयों की साथी पारस अन्त में पारस का नाम ही आ गया एक जमाना हुआ करता था कि पारस एक ऐसा पत्थर हुआ करता था कि जिस लोहे को छूदे वो सोना होता आज मैं कह सकता हों कि यह पारस लोहा को सोना तो नहीं बना सकते लेकिन बिगड़े हुए राजवर को सही रास्ता तो दिखा सकते हैं बाई पार बहुत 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 दंदबाद उपस्थित तमाम नाम लोगा मेरा समस्वाब तो जाएगा मैं मंचेश्ट विराजमान सभी अपने आदरी जनों का बहुत बहुत आदर सम्मान करते हुए खास्ता और पर बाई चंद्रहास जी कितना धन्यबाद दूँ आपको धन्यबाद दूँगा आपको यह बेहिमानी होगी अरे नमन तो करूँगा उस मा और पिता के स्री चरणों का जिन्होंने आप जैसे बेटा को पैदा करके एक मुकाम हासिल करने का एक आउसर प्रदान किया आएसे चंद्रहास के माता पिता स्री के कि स्री चरणों कानमन करता हो और बहुँ चंद्रहाजी को आपको भी धन्य बाद देता हो आपके सअयोगी या अ ... चंद्रहाजी उनकी पूरी टीम को धन्य बाद देता होань और खास तोर पर। बाधी मोती लाल चले गए मोतिलाल को आप ने देखा क्या हास कभी हैं डीब। वाए मोती लाल उनकी पूरी टीम के में बहुत तन्ह बाद देता हुँ और संचालक महोदय आपने कुसल तरीके से आज कि देवियों सर्जनों मात्र शक्ति के रूप में बैठी हुई माता आए प्यारे बेटों तो था बेटी हुँँ दो तीन बात करूंगा माई घबडाओ जी केवल केवल दस मिनिट बोलूंगा जा देन अभी आप बैठी हैं कमबल के लिए माई बैठ जाओ कमबल तो दे दिया जाएगा बैठी हो और जब कमबल आपको दिया जाएगा तो आप हाथ पसार करके पैसे मांगोगी दोनों हाथ आगे बढ़ाओगी और आप कहोगे कि चंद्रहास भया हमको दे देजिए सर्दी लग रहेंगे कोई प्रत्निधी आएगा सांसत मिद आएगा आप कहोगे खड़ंजा बनवा देजिए साथ हैंड़ पाइप लगवा देजिए आवास बनवा देजिए और थात जब भी किसी से मांगेंगे तो दोनों हाथ पसार क लेकिन हम पांच मिनिट आप से बात करेंगे अगर मेरी एक बात आपको समझ में आ गई है यह दुदुम्हा बेटा आपके बगल में बैठा है आपके गोद में बैठा है अगर मेरी बात आपके दिल और दिमाग में बैठ गई तो मेरी मां मेरी वहन आज जिस कंबल के आप तो मांगोगी तो हाथ पसार करके मांगोगी लेकिन मेरी बात अगर तुम्हारे जहन में बैड़ जा तो कल के दिन यही आपका बेटा या मांगले वाला नहीं होगा बलकि देने वाला होगा और देने वाले का हाथ उपर देने वाले का हाथ उपर और लेने वाले का हाथ नीचे आखिर आजता हैं करना पड़ेगा कि हमेरा बेटा देने वाला बनेगा कि लेने वाला आज कि इस विसे का एक मुख के मौनका हो आखिर कैसे देने वाला बनेगा कभी आपने सोचा हमारे गारजियन आप बटा चाय बंद कर दो जिम्मेदार गारजियन बैठे हैं हमारी मा भी बैठी हो हमारी बेहन भी बैठी हो इमांदारी से बताओ अपने कलेजे पे हाथ रख करके क्या आप अपने बेटा को तीन बजे भोर में चार बजे भोर में पांच बजे भोर में आप जगाती हो कुई बहन का है भाया मैं चगाती हूं मैं अपने गार्जियन से भी बात करना चाहता हूं अपने भावक से भी स्वर्ग बनने जिसके कारण ने आनी है अपने अवलाद के लिए क्या एक घंटा बैट नहीं सकते, क्या एक घंटा बैट करके, अपने बेटे को Switch On करके, दिया सलाई लाल टेन जला करके, चार पाई पे भिठा करके, तक्था पर भिठा करके आप पढ़ाने का काम करती हो? नहीं पढ़ती हो सोचो मेरी मा मेरी वियन जब तुम अपने जिम्मेदारी का निर्वान करोगे दुनिया में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो तुमारी समस्याओं का समधान के ओल डाक्टर रमा संकर राजवर रास्ता बता रहा है अगर रास्ता को अक्तियार कर लोगे तो कल आज मैं बात करके जा रहा हूँ यह हमारी बेटी दस साल के बाद जब पढ़ लिकर के लायक बनेगी आई-स बनेगी आई-पी-स बनेगी पी-स बनेगी ते एक बार तुम कहोगे कि डाक्टर रमा संकर राजवा ठीक कहा था आज से दस साल पहले तुम्हारी बात मैंने मानी थी मैं तो अपने गार्जियन से भी कहता हूँ अरे मेरे भाई मेरी मा मेरी वहन तु गरीब मा हो गरी जाक करके अपने बेटा को पानी पिलाती हो मुँ धुलाती हो छोटी-छोटी चीजे हैं बिने पैसे की चीज है कुछ लागत नहीं कुछ लेना नहीं अरे बेहन तुम्हारे खून में वह अताकत है तुम्हारे बंसावली में वह अताकत है एक तरब तुमाह हो तु हमारी बेहन हो अपने बेटवा को सुबह भुरहरी में जगा करके एक गिलास ताजा पानी पिला हो और इलाके की दूसरी मां होगी जो अपने बेटा को काजू किस्मिस बादाम खिलाएगी काता हूँ तीन महिने बाद प्रतियस परधा की दोड होगी राम्भूण सिंग जी प्रतियस परधा की दोड होगी और उस दोर में तेरा पानी वाला बेटा पानी बचा के आगे निकल जाएगा और दूध वाला पीछे छुप जाएगा करो तू करती, कुछ नहीं, शै करती क्या हो चंदा मामा आरे आमें, पारे आमें, शोने की कटोरिया में दूद हाथ, लहले आमें, अब बुबु की मुहां में घुटू नंकली खीसा सुनाती हो इससे काम चलेगा, इस कमबल से काम चल जाएगा लेकिन मेरी बात अगर तुम्हारे जेहन में बैठ गई तो तेरा बेटा एक दिन आफसर बनके आएगा तो धन्य बाद दोगे कि वारे चंद्रहास काश तू डाक्टर रमा संकर राजभर को न बुलाता बेटा मेरे जेहन में ये बात न बैठती तो मेरा बेटा आज अधिका अधिकिन गलाड़ा जल्एं नेलगास जगाव उठो लाल बएंखे खोलो पानी लाएं हुमव धोलो एक सार बेटा नहीं जगेगा दो दिन नहीं जगेगा पान दिन नहीं जगेंगा दस तिन नहीं पनेगा पुवाल की रसडी जब पुवें पर रगड करते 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 जब पत्थर को काट देती हो तो जिस बेटा को सुबह साम भोजन कराती हो जिस बेटा को कपड़ा पहिनाती हो वो बेटा तुमारी बात नहीं मानेगा मानेगा एक दिन नहीं दो दिन नहीं चार दिन नहीं दस दिन नहीं पंदरा दिन जाते जाते वो आदत पकड़ लेगा और जिस दिन बेटे को गणित लगाना आ गया जिस दिन बेटे को अंगरेजी पढ़ना आ गया जिस दिन पढ़ने का आनंद बेटा को मिल जाएगा फिर उस दिन अपने बेटा को जगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कर लो बेटा, आज या आवसकता है, इसकी जरूरत है, और स्वरग और नरक न उपर है, न नीचे है, न ताय है, न पाय है, स्वरग है, तो किवल आपके आमन में है, समय बिलकुल समय ट्राहा हूं, क्योंकि जाने के मिजाज में है, स्वरग ऊपर नीचे नहीं है, जिस घर में पति-पत्नी का अच्छा संबंध होगा, जिस घर में भाई-भाई का अच्छा संबंध होगा, जिस घर में ननग जठानी का अच्छा संबंध होगा, वही घर स्वरग होगा, और जिस घर में महावारत छीड़ी होगी वही गार न रखोगा क्या चाहती हूँ कि है डाक्टर राड़ा विजे भारती जनता पार्टे के सबसे बड़े ठिकेदार है और इनी से मैं शुरुबात करता हूँ कि यह राम के पोशक है मैं भी यादर करता हूँ भगवान राम जब बाली को मारते हैं और सुग्रीव जब बस्ता है तो कहते हैं बोल सुग्रीव तुमको कहां भेज़ दें सुरग में जाओगे की नरक में जाओगे तुलसी बाबा रामायर में लिखते हैं बलवैबाश नरक करताता दुष्ट संगजन देहु विधाता आए पोड़ प्रम परमात्मा मुझे नरक में भेजना सर्त यहो कि जब नरक में भेजना तो पढ़े लिखे लोगों का साथ कर देना अच्छे लोगों का साथ कर देना ताकि नरक को भी स्वर्ग बना दें और प्रभू स्वर्ग में भेज देंगे और कहीं दूस्तों का साथ कर देंगे तो स्वरगों को भी नरक बना देंगे प्रेम से बोलो संत सिरोमर रवी दास की एक अध्याय कथा हुई है अभी उमेजी अभी एक अध्याय कथा हुई है यानी स्वरा सुना तो के जड़वत ना माई हमारा आई कहा तो निकाल के तो के दे दी चला गबलाओ जिन बस दू मिनिट आओ दो बात मैंने कहा कभी कभी ट्रेन जाती है माई सुनू ट्रेन जैसे चलेगी महूं से और रुखना होगा उसको अउड़ी हार और बीचवे में जब चेन पुलिंग हो जाता है तो फिर पुरा पोईला डालना पड़ता है तब फिर उरप्तार पकड़ती है कोई बात नहीं माई है कोई वाक अभी प्रायमित्रों चोटी-छोटी समस्याइं हैं चोटी समस्याइए हमें पिछाड़ बढ़ी आप जरूरत था मैंने दो पर बल दिया एक तो अपने विडी बनाना चाहते हूँ मेरे भाई अपने बेटा बेटी को पढ़ाओ और दूसरी बात मैं नहीं मैं कहा कि घर में भाई चरा बनाएंगे पिर सरुसमाज में भी भाई चरा बनाएंगे मैं नहीं कर सकता कि अमुख समाज का व्यक्ति कराब है हम तो कर रहा है कि बेहन तुल ना करा रहा हूँ दूबे जी बैटे जान से सुनो मेरी बाद दूबे जी बैटे मैं इनको साच्छी मान के कर रहा हूँ हर ब्रामण धनवान नहीं है कुछ ब्रामर समाज के ऐसे भी लोग हैं बहुत गरीब हैं बहुत गरीब हैं इतना गरीब हैं भी छाटन करते हैं भी छाटन करते हैं भीक मांगते हैं लेकिन भीक मांगने वाले ब्रामर से पूछना कि हे बाबा इबताईए कि आपका कठो लड़के कहेंगे ए बेटा तीन पढ़ता है कल के दिन अगर बेटा को डेल ही भेजना होगा तो गाहों के बजाए चार गाहों वी चातन करेंगे लेकिन अपने बेटा को डिल्ली इन्वर्सिटी में पढ़ाएंगे और राजभर का बेटा, राजभर का बेटा दुवाई में काम करता है, सौधी की खाड़ी में काम करता है, कलकता, बामबे और डेलही जैसे सहरों में कमाता है, कोलेली में कमाता है, एक लाख सिलरी पाता है, माफ करिएगा साम का वकत हो गया है, अगर मेरी बात गलत लगे, प जितना विक्री होगा तो उसका एक बटा दो राजभर का बेटा पीने वाला होगा इस पर भी ताली बजाएंगे तो को राजभर का बेटा सराथ पीएगा सुर्ज हुआ आस राजभर हुआ तेरी दिन चलिया है माफ करिएगा मैं अपने मन की पीड़ा बता रहा हूं चंद्रहास भाई चुकि इसी कौम में पैदा हूं दूबे जी अपने लोगों को देखके मुझा लेगा कि छोटी छोटी ठामिया हमें पीछे ढखेल लेए इस बात को फोकस करना चाहिए बटा नवजवान जला सोचो अगर नहीं सोचेंगे वक्त पीछे मुड़ेगी कभी मुड़ करके नहीं आज आओ सकता है हमारी जो छोटी छोटी खामिया है इस पर वदस्तूर विचार करें और अगर इसको ठीक से नहीं करेंगे तो सुर्ज अस्थ हो रहा है थोड़े दिर में अधेरा हो जाएगा हमा दो पूरी दुनिया अंधकार में हो जाएगी एक गाओं का बना हुआ माती का दीपक हरा गाओं का माती का दीपक सुर्ज के पास पहुशता और करता है सुर्ज तु किस बात की चिंता करता है सुर्ज ने का रहे दीपक तु मुझसे पूछ रहा है तुझे पता नहीं अब मैं डूब जाओंगा और जब डूब जाओंगा तो पूरी दुनिया अंधकार में हो जाए शॉत भूल के गाउं का मातीका धीपक घ्र सरज को ललकार्ता है सोर्ग तुझे Îंगrh मुजे उसकी चिन्ता नहीं अरे मैं तो गाउं का बना हुआ मातीका धीपक हूं जहां भी रहूँ सब्सक्राइए जहां रहे चौपाल पर रहे कास्माबाद कर रहे तिराय पर रहे जहां भी रहे अपने समाज की चिंता करते रहे हैं कि मुझे बजपना का वो प्रार्थना याद है कि जब हम लोग छोटी कख्छाव में पढ़ा करते थे तो प्रार्थना हुआ करती थी वह सकती हमें दो दया निदे कर्थप यो मार्ग पर डट जाओं और आगे की पक्ति होती थी कि जिस देश जाती में जनम लिया बलेदान उसी पर हो जाओं आजाओ सकता है जरूरत है अगर अपना बिगड़ी बनाना चाहते हैं अपने मंड़या में खुशिया लाना चाहते हैं तो हमें तीन बातों पर बल देना है पहली बात अपने बेटा और बेटी को पढ़ाओं अधी रोटी खाओ समाज के लोगों अगर घर बनाना होगा आर्किटेक्चर के पास जाओगे इंजिनियर के पास जाओगे सिंग साब कहां जाएंगे जाएंगे लाल जी राजबर से पूछेंगे लाल जी बहुत घुमते हो बताओ हमारा मकान कईसे बढ़िया बने बिटिया की साधी करनी अगर किसी यादो जी के घर बैठ करके पूछे हैं कि भाईया जरा बताइए अब हमारा लड़का का अक्षा बारह में पढ़ रहा है आगे कौन पढ़ाई पढ़ेगा कभी पूछे हैं खेत बेच करके घर बनाने वाला बाप तो कईयों मिले खेत बेच करके बिटिया की साधी कराने वाले बाप तो कईयों मिले लेकिन एक भी बाप आज तक मैं नहीं पाया जो खेत बेच करके अपने बेटे को पढ़ाने का काम करता हो जरूरत है आउशकता है कि बेटा को अगर पढाना हो जीने ठोक के कहूँगा कि मेरे भाई पढ़ाओ खुद पढ़ाओ खेत बेचना पढ़े बेचो और आउशकता समझ में आवे तो डाक्टर रमा संकर राजभर से भी बात करो जितना भी बन पाएगा हम भी आपकी मदद क करेंगी मैं तो खुलके कह रहा हूं कोई दूर नहीं है भाईरोपुरगां मैं इसे माटी का बेटा हूं मुझे लगा मन्नु भाई की बाबा साब का सपना था कि जब तक अपने लोगों के पास सिक्षा का केंद्र नहीं होगा तब तक समाजिक आर्थिक राजनेतिक तो मुझे एहसास हुआ क्यों नहीं सिक्षा का एक मंदिर बनवाया जाए मैं भी अपने हाथ से एक निव रखा आज वा विद्याले प्राथमिक से लेके इंटरमीडियट तक डिगरी कालेज बीटी सी और आई टी आई यंसी बीटी मैं तो कहता हूं अगर कोई लायक जिसका कोई सहारा नहीं है पढ़ना चाहता है वह आओ डाक्टर रमासंकर राजभर से मिले बीना पैसा का उसको हम पढ़वाएंगे करेंगे है साम धाई सब बच्चे प्रति वर्ष आई टी आई पास करते हैं मैं माना कि मैं धाई सब में 200 लड़कों को नोकरी नहीं दे पाया लेकिन high school पास करके वेटा iti करता है तो अपने प्रभाव का इस्तेमाल करके विभिन कमपनियों से ताइब करके अपने सममन्नों का इस्तेमाल करके पहुतायत ऐसे लड़के हैं जो प्रतिवर्ष 200-500 लड़के जाकर के रोजगार के मुख्यदारा में जुडते हैं अपने प प्रयास किया यह कोई समाने बात नहीं है मैं भी आप से कह रहा हूं बेटा सुन लो ध्यान से पढ़ने वाला बेटा अगर ठीक से पढ़ना चाहता है तो मैं आप से बशन देता हूँ वह पढ़े जितना भी जरूरत पढ़ेगी हर समभप्रयास किया जाएगा उसकी मदद किया जाएगा लेकिन अगर वही बात है दो कदम आप चलोगे चार कदम हम चलेंगे तो तुम्हारी मंजिल मिलेगी और भुरहरी में दड़ने की आदत बनाओ क्यों आप कहोगे जादोजी के लड़के भारती हो गए अरे मैं तो देखता हूँ मेरे भाई सड़क पर कभी-कभी मैं ड्राइवर को रोक लेता हूँ तो भाई लोको जड़ा पूछा जाए माफ करियेगा कभी-कभी एकाद सव लड़के मिलते हैं और पूछने के बाद बटा क्या नाम है क्या नाम है घुमा घुमा करके सरनें तक जाते हैं मैं तो धन्यबाद देता हूँ अपने यादो भाई को साव में 75 लड़के यादों समाज के तोड़ते हैं भरती कौन होगा भरती कौन होगा भोरहरी में ब्रामर का बेटा पड़ता है नौकरी कौन पाएगा आप करते क्या है सुँख यादों का बेटा उच करके दंड ब्राम कसरत अखारे में जाकर करके मुझकि मार करके माठापी करके मुस्तहित से कहम करता है और राजबर का बेटा हीला हीला करके नव बजे किसी तरह से आठ बजे किसी तरह से मा जगाती है और जागने के बाद आख मिल करके अगर गाओं के किनारे कोई ताल है तो पहले माफ करिएगा किस समाजिक परिवर्टन होगा भाई किस तरीके से होगा हमारी बात थोड़ा अने था लगी होगी तो माफ कर दीजिएगा लेकिन मुझे लगा कि यही छोटी छोटी जो चीज़े हैं हमारे समाज को वदस्तूर पीछे ढखे लगी है क्यों नहीं इसे पकड़ करके क्यों नहीं पकड़ करके इस पर काम किया जाए राणा विजय की आत्मा जाग रही है कि जगी है अच्छा जग गई है तो तलत्ताली बजा दीजिए और जाग जाग करा हम भी एक भाला में कोचिंग सेंटर चलवा रहा है कोई लड़का पढ़ना चाहे तो जाकर पढ़े कितना बढ़िया मौकाई देखिए जाग गई कोचिंग नहीं तयारी है बती के लिए लगर को गया तयारी कोचिंग से होती है कोई बात नहीं कि यह भी चेंड़ पूलिंगे करने वाले यह बक्ता है मानें इंगे नहीं दिल है कि मानता नहीं कोई वात नहीं अभी प्राहे मित्रों देखिए फिर मैं बात बढ़ाओंगा आगे बात बढ़ती जाएगी और चीजें चनके आई बहुत-बहुत धन्यबाद दोंगा आपने आयोजन किया आपकी पूरे टीम को धन्यबाद दोंगा कि इसी तरह से रश्नाटम काम हम लोगे प्रियास कर रहा है कि एक बार घांगाओं में बैठ करके जहां दस ही लोग बैठें पाच ही लोग बैठें, बैठ करके कुछ चिंतन किया जाए, कुछ मनन किया जाए, कुछ समाजिक चर्चा पर चर्चा होते रहेंगी, मैं माना कि यहाँ सव दो सव लोग हैं, अगर हमारी बात दो बहन भी माल ली न, तो आज इस मन पर खड़ा होने का मकसद पुरा ह और वहां तुमसे मैं बचन दे रहा हो कि तुम पढ़ाओ, तुम पढ़ाओ अपनो बेटा को, अपने बिठिया को पढ़ाओ, और पढ़ा करके दस, बारा, पंदरा बरस का जब बेटा होता है, तो डाक्टर लमा संकर राजभर से हिसाब लो, ए भाईया तु तो तो कहले अपने बातों पर बातों पर बल दिया, तीन बातों पर मने परमुक रूप से बल दिया, चाहे खराब का पढ़ा पहनना हो, पांसो सारी के जगह पर चाही सव का साडी पहल लो, सब रुपी अपने बेटा को फ्थीश देगों, पांच कोठरी न बन पावे, न बन पावे, एक ही कोठरी में गुजर बसर करो मेरी ब्यान, बनाओगे किस के लिए उसी बेटा के लिए तो बनाओगी न, कि कल के दिन इस बेटा को कोठरी कामा अरे जिस दिन बेटा को बणा दोगी, तु तु पांच कोठरी का सपना दे रहे हो 50 कोठरी बनाने के लाइक हो जाएगा, भरे तु में बनाने की जरोत नहीं पड़े हो, मैं मूंल मंतर बता रहा हूँ, जिस बेटा के लिए घर बना रही हो, जिस बेटा के लिए खेत लिखवा रही हो, बंद करो खेत लिखवाना, बंद करो घर बनवाना, लेकिन अपने बेटा को पढ़ाओ, पढ़ेगा बेटा, तो तु गाओं में खेत लिखवा रही हो, कल के दिन बेटा लायक होगा, तो अपने भाईयों से यादो भाई से सीखो ब्रामण भाई से सीखो छत्री भाई से सीखो कुशुहा पाइश पंच भाई एक चारपाई पे बैट करके असी बरस का जबु जूर प्लाइध चूरा ग corazón के साथ बैट के यह तुह खा तुह खा तुह खा जब पांचों भाई एक चरपाई पर बैठते हैं तो रास्ता पकड़ के जाने वाला व्यक्ति काता है वह अले समाज देखा भया भलाने पांच भाई हों भया और सिप अमर हो गया लेकिन गजब को सलमत बाएं कितना पढ़ि सच मुझ इस धर्ती पर कोई देवी देवता है मैं किसी देवी देवता का अपमान नहीं करता है अगर मैं नवजवानों तेरे जवानी को सलाम करके कहता हूँ अगर सच मुझ कोई देवी और देवता है तो तुमारे मा और बाप से बढ़कर इस धर्ती पर कोई देवी दे लुए लगते ते से किसी देवता को बता दो नाम लेकर कर के जो कहोगी व hörenक करने के लिए तयार हो जाओगा कि से देवता का यहां जाकER तो कि हें बाबा जिंदगी में मैंने नहीं देखा कैइसन बनार सी सारी हो ले तू हमके पहिना दा में कि अजो अपने पती रूपी देवता से कहोगे है पतिदेव आप भी वहां बैठे थे मैं भी बैठी थी हम दोनों आदमी थे आप कुर्शी पर थे मैं जमीन पर थी आप भी सुन रहे थे आप एक काम करिए एक हफ्ता के अंदर मैं आपसे हाथ जोड करके कभी मैं आपका पैर नहीं आज मैं पैर छू करके आपसे मांग रही हूँ कि हमको एक बनार्सी साड़ी पहिना दीजी वह आदमी कहेंगा वारे डाक्टर रमा संकर राजभर्ट हमसे बेसक न सपर पावे अब चंद्रहास से कहेंगे कि चंद्रहास पैसा दे तो भाई चाहे जो कुछ भी होगा लेकि पहिना देगा कि नहीं पहिना देगा तो देवता तुमारा कौन हुआ देवता तेरा पती हुआ तेरा पती से बढ़के कोई देवता नहीं और नौजमानों तुमारे मा बाप से बढ़के कोई देवता नहीं इसलिए अंतिम बात कहते हुए कि हो गई हैं पीरपरवत सीप घलनी चाहिए और हो गई हैं पीरपरवत सीप घलनी चाहिए आने वाले दिनों में इस फक्त्य पुर्गाओं से अब एक दूसरी गंगा निकलनी चाहिए गंगा निकलनी चाहिए इन्हीं सुभकामनाओं के साथ मैं समझ रहा हूं सबकी वेस्तता को अपनी तो वही बात है सिंग साहब ने कहा कि लग जा तो फिर यह घंटा नहीं दो घंटा क्या परक पड़ता लेकिन सुर्जस्त हो रहा है मैं समेट रहा हूं माताय आपको जाना है मैंने तीन भी सुझे पर बल दिया बेटा बेटी को पढ़ाओ घर में भाई चारा बनाओ और जो समाज की छोटी छोटी बुराईया है उस पर परदा रखो और सबसे मुल्जू करके रहो और आने वाले दिनों में अपने मन का अपन चाहत के अनुसार चोटी चोटी जो गाओं पंचायतों से शुरू हो करके जिला पंचायत तक का रास्ता जा रहा है उसको मारक प्रसस्त करों इनिश्व कामनाओं के साथ मंचस्त विराजमान अपने सभी आदर्ली आदर्ली पुताश्री मास्टर साथ तिलग दारी पर भाई मोती जी क्या बात है एक बार मोती जी जड़ा आजाए सामने आई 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 बड़ा अच्छा लगा और इनके टीम को मैं कितना धन्यबात हूं जो हार्मोनियम के साथ पर थे जो डोलक के साथ पर थे इतना पढ़िया तरीका से लोगों ने पकड़ रहा था एक ब पर मोती जी अब हम पहिनाएंगे आप लोग बहुत पहिनाएं भाई बहुत बहुत धन्यबाद चलिए बहुत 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 अच्छा लगा और हमारी वहने चले गई है कोई बात नहीं मंचस्त विराजमान सभी आदर रिजनों को बहुत बहुत आदर सम्मान करते हुए म पर मैं कभी आओंगा आओंगा हमसे हिसाब मांगो मैं हिसाब दूगा कुछ तुम करो कुछ हम करें जब दोनों मिलके करेंगे तब मकसद पूरा होगा इन्हीं सुब कामनाओं के साथ बहुत बहुत धन्यबाद एक बार प्रेम से बोलिए भारत माता की महाराज सुहल्द मर रहे महाराज सुहल्द मर रहे दो मुणत इस बाबा साहब कुछ गविश्तार से बिटा कभी जो है ना बंद कोथरी में मैं ठीक से चाक और डस्टर ले करके कभी मौका मिलेगा एक बार मैं बैठूंगा और विधीवत आपको पताऊंगा आप कहां है कहां से आये हैं और आपको क्या करना चाहिए तीन कोटेशन होगा हम काउन है कहां से आये हैं और हमें क्या करना चाहिए इसी ट अभी जिनको सुन रहे थे आप लोग साथियों जितनी बार सुनते हैं हम लोग मानने मुक्य फिति महोदे को अभिलासा उतनी सुनने की बढ़ती जाती है शिर्फ एक मिनट जिनके नेतिरित्यु में जिनके प्रयासों से इस धंग का एक कारकरम संगम देखने को मिला है वो अभार व्यक्त करना चाहते हैं हमारे बड़े भाई आदनी चंद्रास राजबर जी कारकरम के संजुजग हम चाहेंगे कि आवे और अपने लोगों के प्रती अभार व्यक्त करने काम करें अब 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 जबाद हमारे संचालक महोद है मुक्यतिफी महोद है अब सारे लोगों के मश्चांबोधित ना करते हुए जितने अतिफी गड़ आये हैं मुक्यतिफी और छित्र जवार से सभी समानित बंदों का मैं ताहे दिल से हर दिख स्वागत अभिनिंदन बंदन करता हूँ टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका है लेकिन मैं चाहूँगा मैं आपके बीच में एक ही बात रखूँगा कि मैं जो आपके लिए संकल्पित हूँ समाज के सेवा के लिए एक मिनट मेरी बात बस सुन करके आप लोग जाईएगा 201 उन गरीब कन्याओं का मैंने साधी करवाया 45,000 रुपया उन गरीब परवार में भजवाया और प्राइबेट में आप लोग साइद नहीं जानते होंगे ग्राम से बाके है महारे में क्याउन बहनों की साधी हो रही थे यह चंद्रहास राजबर आप जैसे लोगों से सहयोग लेकर एक प्रक्समान डाक्तर सीव कुमार राजबर जी के द्वारा एक कुंतल लड़ू एक कुंतल ढूड़ी एक कुंतल बतासा एक यह क्याउन गवरी उसमें आता यह सारी चीजे मैंने प्राइबेट मैं ऐसा नहीं कि सरकार ने दिया था यह मैंने दिया था उस महारे में उन गरीब बच्चियों के लिए इसी कास्वामाद में 105 बच्चियों को मैंने सामुहिक साधी करवा करके और उनके परिवार में पैसे भज़वाया और उन्हीं गरीब परिवार से मैंने महारे के लिए मैं एक बात बड़े दुख दर्द क साथ करना चाहूंगा कि बड़े अदब के साथ मैंने कहा था कि मेरे गरीब भाई और मेरी गरीब बहने एक बात याद रखना महारे में भी गरीब हमारी बहनों की साधी है तुम्हें मैंने दिलवा दिया पचीस-पचास अजार उसमें से एक दोरी और जपोला तुम अपने परिवार को जालकर उन गरीब बहनों के लिए अपनी बेटियों के लिए दे देना लेकिन गरीब या पने ही गरीब का मदद नहीं करना जानते नहीं दे पाए और मैंने यह ट्रक समान उठा करके यहां से अपने करियाले से बहस्ता बनवा करके उस महारे में गरीब का सामोहिक साधी मैंने करवाया इसी नेसला इंटर कालेज के मैंदान पर 45-45,000 रुपया उनके परिवार गरीब परिवार में भिजवाया मैं यह नहीं कहता कि मुझे इस पर देख करके यह मेरा काम है अभी मीडिया कर्वियों ने मुझसे पूछा कि आपका मकसद क्या है चंद्राज भाई मैंने साब कहा कि देखिए मैंने जो संकल्प लिया उसंकल्प को मरते दम तक निभाऊंगा आप निभाये चाहें लो निभाये लेकिन यह संकल्प लिया है चंद्राज तो निभाएगा समाज का सेवा करता हो करता रहोगा और जो भी हमारे ग्रांव सबा के लोग या दूर सभी आए हमारे जो सम्मानिक बंदू है अगर जाने अंगाने में मुझे से गल्तिया हो गई होगी तो अपना दास समझ कर अपना बेपा समझ कर आप लोगे च्छमा करिएगा और मैं बस आपसे एक चीज मांगूँगा के मेरा होसला कभी पस्त मतों दिजिएगा मैं वह दिन दिखाना चाहता हूँ कि एक दिन इस ग्राम सभा के लिए और सोचने पर मजबूर हो जाए कि ग्राम सबहा कल क्या था और आज क्या हो गया है जैसे डक्टर साम आप एकल इस ग्राम सब्सक्राइब लाने का मैं संकल्पीत हो कभी वक्त पड़ेगा तो यह कारे जारी रहेगा और हमेशा आपके सवा में तत्पर रहूंगा अब आगे आपको देखना है मेरे गंतियों को छमा करते रहेगा और मेरे होसले को गुलंद करते रहेगा उन भी चंद बातों के बाद संब को चुका है बहुत कुछ काना चाहता था चमा करेंगे और सभी लोगों का अभुवादम अभार्वल करते हुए कालकर्म की समापन करेंगे हमारे अदर्ट चमा हो दैं आद आली हाँ अरहा अभी जो हमारे बढ़ा है और भ्कलांग लोग है जिनको बित्रण करना बारी बारी से इस पर लिस्ट पर नाम बोलेंगे हम और आप लोग ले करके अपने अस्थान पर जाएंगे